हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? आई होप कि आप सब लोग अच्छे होंगे। तो आप सभी का स्वागत है हमारे इस YouTube channel old coin में। तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक रुपए के इस प्रकार के नोट के बारे में, क्योंकि हो सकता है कि ऐसे नोट आपके पास भी हो, मगर आपको नहीं पता है कि इस तरह के नोटों की कीमत क्या होती है और वो कौन से नोट होते हैं जो सबसे ज्यादा कीमत पर बिकते हैं। तो इस तरह के नोटों की पूरी जानकारी के लिए आप इस वीडियो को पूरा जरूर देखें। और अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो आप लोग नीचे दिए गए उस लाल कलर के सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कर लें, साथ ही साथ घंटे को भी ऑल पे जरूर सेलेक्ट कर दें और इस वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। तो चलिए अब जान लेते हैं इस तरह के नोटों के बारे में। तो दोस्तों, इस तरह के नोट जो जारी हुए थे वो दोस्तों उन्नीस सौ इक्यानवे से लेकर उन्नीस सौ चौरानवे तक जारी हुए थे। ये सिक्के जारी हुए थे मोंटेक सिंह आह्लुवालिया के समय में। वो उस समय थे हमारे वित्त मंत्रालय के सचिव। तो दोस्तों, अगर आपके पास में भी है इस तरह के मोंटेक सिंह आह्लुवालिया के नोट, तो दोस्तों आप मुझे नीचे कमेंट करके जरूर बताएँ कि आपके पास किस ईयर का नोट है, क्योंकि इन नोटों की कीमतें भी इनके ईयर्स पर ही डिपेंड करती है। और इसी के साथ मैं आपको बता दूँ कि एक रुपए के नोटों को रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जारी नहीं करती है, बल्कि इस प्रकार के नोटों को भारत सरकार के द्वारा जारी किया जाता है। इसलिए दोस्तों, एक रुपए के नोट पर आपको कहीं भी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया लिखा हुआ नहीं देखने को मिलेगा, बल्कि उसी जगह पर भारत सरकार या फिर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ही लिखा हुआ होगा, जैसा कि आप इस नोट में भी देख सकते हैं। और इस नोट के वाटरमार्क विंडो की बात करें तो दोस्तों यहाँ पर बना हुआ है अशोक स्तंभ का चित्र। वहीं इस प्रकार के नोटों के पीछे की साइड की बात करें तो वहां पर आपको देखने को मिलता है सागर सम्राट का चित्र, जो कि एक ऑयल रिग है और वो स्थित है बॉम्बे हाई में। वहीं इसके यहाँ पर लैंग्वेज पैलेस में आपको तेरह अलग-अलग भाषाओं में एक रुपया लिखा हुआ नजर आ जाएगा और इसके ऊपर बना हुआ है एक रुपए के सिक्के का चित्र। तो दोस्तों, मोंटेक सिंह आह्लुवालिया के कार्यकाल में जो सबसे लास्ट नोट जारी हुआ था वो दोस्तों हुआ था उन्नीस सौ चौरानवे में। मगर दोस्तों, कुछ लोगों ने इस प्रकार के नोटों की पेस्ट कॉपी भी बनाई है जिस पर सन अंकित होती है उन्नीस सौ पंचानवे, और कुछ लोग ऐसे दावे भी कर रहे हैं इन नोटों की कीमत होती है करोड़ों में, जबकि वो नोट एक फेक नोट होता है, क्योंकि दोस्तों उन्नीस सौ पंचानवे के अंदर भारत सरकार द्वारा एक रुपए के किसी भी प्रकार के नोट को जारी भी नहीं किया गया था। तो दोस्तों, अब बात आती है कि उन्नीस सौ इक्यानवे से उन्नीस सौ चौरानवे के बीच के नोटों की कीमत क्या होती है। तो इनमें सबसे रेयर नोट जो होता है, सबसे महंगा नोट जो होता है वो दोस्तों होता है 99 एच प्रीफिक्स का नोट। तो दोस्तों, आप में से काफी सारे लोगों को पता नहीं होगा कि नोट का प्रीफिक्स क्या होता है। तो दोस्तों, ये जो आप संख्या देख रहे हैं ये होता है नोट का प्रीफिक्स। वही नोट के सीरियल के पीछे बना हुआ इस प्रकार का अल्फाबेट अंक कहलाता है इस नोट का इंसेट। तो दोस्तों, उन्नीस सौ इक्यानवे में जारी हुआ 99 एच प्रीफिक्स का इस प्रकार का यूएनसी नोट आपको दिला सकता है साढ़े तीन सौ रुपए। वहीं अगर आपके पास इस प्रकार के नोटों का पूरा पैकेट यानी कि बंडल है तो दोस्तों वो आपको दिला सकते हैं पूरे पैंतीस हजार रुपए। और वहीं उन्नीस सौ तिरानवे के इस प्रकार के सारे नोट स्क्वायर होते हैं और उन उन्नीस सौ के नोटों के एक बंडल के बदले आपको मिल सकते हैं सात हज़ार से लेकर दस हज़ार के बीच में। और इसके बाद आपको उन्नीस सौ चौरानवे के नोटों का एक पैकेट 2000 से लेकर 4000 के बीच में कीमत दिला सकता है। और बाकी के इस प्रकार के नोट सारे कॉमन ही होते हैं और उस प्रकार के नोटों के पूरे बंडल के मुकाबले में आपको पंद्रह सौ रुपए तक मिल जाएँगे। वहीं दोस्तों, आपको YouTube पर ऐसी बहुत सारी फेक वीडियोस भी मिल जाएगी जिसमें इन नोटों की कीमत लाखों और करोड़ों में भी बता दी जाती है। तो दोस्तों, वो सारी फेक वीडियोज होती है, आप उन वीडियोज पर भरोसा बिल्कुल भी ना करें, क्योंकि उन लोगों का मकसद सिर्फ़ आप लोगों को भ्रमित करना होता है। तो I hope कि आपको पूरी बात समझ में आ गई होगी कि मोंटेक सिंह आह्लुवालिया के इस प्रकार के सिग्नेचर वाले जो नोट है, उनकी वैल्यू क्या रहती है। यानी इस प्रकार का कोई नोट करोड़ों में नहीं बिकता है, लेकिन जो नोट सबसे रेयर और महँगा होता है, वो दोस्तों होता है 99 प्रीफिक्स का इस प्रकार का नोट। क्योंकि दोस्तों वो नोट बिल्कुल ही कम मात्रा के अंदर जारी हुए थे। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो आप मुझे सपोर्ट करने के लिए इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें। और इसी प्रकार की पुराने नोटों और सिक्कों से संबंधित सही जानकारी के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहें। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, हम मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो के साथ।